Hey guys, don't forget to click on the subscribe button and click on this bell button to get all updates about e-commerce, startups, news, reviews, unboxing and everything about online shopping. इससे पहले कि आप लोग होलसेल बिजनस में घुसें ये प्राइसिंग का फंडा क्या है ये थोड़ा सा आज आप इस वीडियो में जान लीजे तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा बीच में वीडियो छोड़ दिया कहीं न कहीं ये critical information रह जाएगी तो चलिए मैं मैं बात करता हूं directly यहां पर margins के बारे में margin decide करने से पहले आपको सबसे पहले चेक करना पड़ेगा कि आपके monthly expenses कितने हैं OPEX और CAPEX आप लोगोंने सुना होगा capital expenditure और operating expenditure तो वो आप लोगों का कितना आ रहा है वो आपको समझना पड़ेगा let's say कि आप 1 लाग का business wholesale का करना चाते हैं और आपका operating expense और capital expense दोनों मिला के करीबन मान के चलिए कि 20,000 के आसपास खर्चा रहा है that may include your rent जहां पर भी आप rent पे कर रहे हैं वो प्लस आपकी खुद की salary मान के चलिए आप labor को दे रहे हैं वो packing expense है वो light bill हो गया printer का कॉस्ट आ गया cartridge का toner का खाने पीने का चाय etc. etc. मतलब जितने भी आपके expenses होते हैं पूरे महिने के वो आप एक side में note करके रखिए तो मान के चलिए 20,000 रुपया चलिए आपका expense होता है per month अब आपको decide करना पड़ेगा कि आप कितना business every month करना चाहते हैं let's say कि आप business करना चाहते हैं wholesale का 1,000,000 रुपय का 1,000,000 रुपय इतने loss में गए 10,000 loss में गए तो वहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा margin आपको जादा रखना पड़ेगा simple rule है यहाँ पर जितना आपका expenditure है उसको छोड़ के आपको net margin सारा खर्चा निकाल के 5-10% margin आपको रखना चाहिए ही चाहिए wholesale business में अगर आप कम level का सोच रहें त तो मतलब लाग, दो लाग, तीन लाग का average turnover पर मन्त का सोच रहें तो अगर आप सोच रहें कि एक करोड का transaction करना है every month या उससे भी जादा तो उस situation में आपके जो calculation से वो थोड़े से change हो जाएगे अगर आप एक करोड का turnover करना है definitely आपका जो जगह है उसका rent जादा होगा maybe 40 30,000, 50,000, आपके पास 2-3 लड़के होंगे, उनकी salary होगी 20-30,000 रुपए, आपके operating expense दूसरे जितने भी है, light bill है, चाय पानी का खर्चा है, किसी को कहीं emergency की ज़रूद पढ़ गई, उसमें पैसे देने पड़ते हैं, वो printer का, साफ सफाई का, मतलब हर एक मिला के चली के 80-90, 20,000 के आसपास, या 1,00,000 रुपए आपका खर्चा होता है, in case you are doing a big business, अब उस case में, अगर आप 2 टके का भी business करते हैं, या 2-3 टके का भी business करते हैं, तो आपका फाइदा ही है, overall आपका फाइदा ही है, देखिए, आप कैसे business कर रहे हैं यहाँ पे, margin आप ज्यादा नहीं र बचते हैं, लेकिन, turnover अगर आपका कम है, 1,00,000 का आप turnover कर रहे हैं, तो आपको margin वहाँ पे ज्यादा रखना पड़ेगा, तो ऐसा नहीं कह सकते हैं, कि हर एक बंदा same margin रखके wholesale business करता है, बंदा wholesale business पे margin based on their turnover decide करता है, अगर turnover ज्यादा है, तो वो margin कम रखता है, turnover कम है, तो margin margin ज्यादा रखता है, simple सा रोल है, वरना खर्चा पानी नहीं निकलेगा, अगर आपके expenses नहीं है, आप घर से wholesale business कर रहे हैं, या फिर whatsapp से कर रहे हैं, आपके दूसरे expenses नहीं है, आप 5 टके में भी कर सकते हैं, मैं तो कहता हूँ 3% में भी कर सकते हैं, अगर आपके दूसरे क इतना ज्यादा business कर सकते हैं, वाटसेप के बारे में wholesale business कैसे करना है, वो मैंने पहले अलड़ी बता दिया है, तो वही चीज मैं फिर से यहां पर repeat नहीं करूँगा, but margin set करने हैं, इसके बारे में ये वीडियो मैंने आज बनाया था, तो it depends कि आपका जो gross margin है और net margin, gross margin, net margin श आपको रखना चाहिए, wholesale business में, जिसके अंदर expenses सारे already deduct हो चुके है, as I said, turnover आपको ज्यादा रखना पड़ेगा, in case, if you want to earn more and keep lower profit, lower margin for yourself, अगर आपको ज्यादा margin देना है, अपने resellers को, अपने buyers को, तो आपको turnover वहाँ पे बढ़ाना पड़ेगा, वरना आप wholesale का business नहीं कर प पाता है, नहीं successful हो पाता है, क्योंकि they are not able to generate that much of turnover, अब turnover generate नहीं कर पाएंगे, तो ये business आप नहीं ही कर पाएंगे, unless and until, कि आप ऐसे लोगों के साथ network में जुड़े हैं, जो लोग मजबूरी में आपसे products खरीते हैं, लेकिन अप internet connectivity बहुत ज्यादा बढ़ गई, आपको प business ज्यादा चलेगा, वरना तो supplies को ढूनना आज के जमाने में बहुत easy है, तो दूस्तों वीडियो को close करने से पहले, फिर से एक चीज़ मैं आपको वही चीज़ repeat कर देता हूँ, अगर turnover कम है, तो minimum 10-20% का margin आपको रखना पड़ेगा, turnover ज्यादा है, तो margin आप कम रख सकते ह हों है, खोशिस यह करिएगा कि आपका turnover ज्यादा हो, turnover ज्यादा करने के लिए आपको ज्यादा लोगों से मिलना पड़ेगा, ज्यादा लोगों से interaction करना पड़ेगा, ज्यादा लोगों को network में add करना पड़ेगा, जिससे आपका turnover जो है, वो अच्छा हो सकता है, लेकिन कम turnover में आप करने जाएंगे तो wholesale का business definitely वो नहीं कहला पाएगा क्योंकि उसमें आपको margins ज्यादा रखने पड़ेंगे in case you have already too many expenses happening on the other side. तो दोस्तो ये चीजों को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा wholesale business start करने से पहले 2019 में या फिर आप अभी कर रहे हैं तो. So that's it दोस्तों आज की वीडियो में इतना है कहना चाहूंगा ये information आपको दी अगर valuable लगी हो तो please comment box में लिखिए like भी definitely करिए अगर ऐसे वीडियो पसंद आ रहे हैं tips and tricks वाले ताकि मैं और वीडियो ऐसे बना पाऊं और आप लोगों के साथ share कर सक so that's it आज की वीडियो में इतना है thank you take care god bless you all bye bye कर दो कर दो